Hello everyone, welcome to my channel. तो आइए आज हम लोग देखेंगे political science CBSE class eleven को, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है संविधान का राजनीतिक दर्शन। तो आइए हम लोग संविधान का राजनीतिक दर्शन को देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि संविधान के दर्शन से दर्शन से आशय है कि संविधान में उल्लेखनीय देश के मूल एवं आदर्शों से है, जैसे भारतीय संविधान स्वतंत्रता, समानता, लोकतंत्र, सामाजिक न्याय आदि के लिए प्रतिबद्ध है। तो आइए थोड़ा सा हम लोग संविधान के बारे में जानते हैं इससे पहले। तो संविधान में क्या क्या है? तो संविधान में प्रस्तावना है कि हम भारत के लोग भारत को एक महत्वपूर्ण संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र बनाने का वादा करते हैं और यहाँ सभी के यहाँ के सभी नागरिकों को न्याय, सामाजिक, आर्थिक न्याय, स्वतंत्रता यानी बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, समानता, सामाजिक, राजनैतिक और आर्थिक समानता, विश्व बंधुत्व, एकता एवं अखंडता देने का वादा करते हैं। आज 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसे अपनाया जाता है। तो यह संविधान में ये शब्द को, ये प्रस्तावना में इन शब्द को दिया गया है। तो इसके साथ उनके दर्शन को शांतिपूर्ण तथा लोकतांत्रिक तरीके से अमल किए जाए। भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्षता, धर्मनिरपेक्षता का मतलब है कि भारत का, भारत के लिए में किसी भी धर्म को नहीं लिया गया है, यानी कोई भी धर्म को अपना धर्म नहीं माना गया है। भारत एक धर्म, धर्मनिरपेक्ष राज्य है। अल्पसंख्यकों के अधिकारों का सम्मान, धार्मिक अल्पसंख्यक को जितने भी अधिकार मिलने चाहिए या है उसको सम्मान करना, धार्मिक समूहों के अधिकार, सार्वभौम मताधिकार, सभी का मताधिकार देने का अधिकार है। अठारह वर्ष से जो हो गए हैं उनके, अठारह वर्ष से ऊपर से तो सभी का मताधिकार देने का अधिकार, संघवाद आदि का भी समावेश हुआ है। संविधान के दर्शन का सर्वोत्तम सार संक्षेप संविधान की प्रस्तावना में वर्णित है। तो संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद और धर्म निरपेक्षता और अखंडता शब्द को बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया। संविधान बना था तो उस समय संविधान में आठ सूची थी और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। वर्तमान में, वर्तमान समय में बारह अनुसूचियां हैं और 460 से अधिक अनुच्छेद है। वर्तमान में जब संविधान बना था तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, लेकिन अभी वर्तमान में 460 से अधिक अनुच्छेद हैं और बारह अनुसूचियां हैं। तो संविधान में एक सौ, एक सौ बारह बार संशोधन हुआ है। संविधान में अभी तक हो गया है 112 बार संशोधन।
तो इस प्रकार से हम देखें आगे देखते हैं संविधान का राजनीतिक राजनीतिक दर्शन। तो संविधान के राजनीतिक दर्शन में है फ़र्स्ट पॉइंट कि संविधान के दर्शन से अभिप्राय संविधान की बुनियादी अवधारणाओं से है, जैसे अधिकार, नागरिकता, लोकतंत्र आदि। तो यह संविधान के बुनियादी अवधारणा है, अधिकार, नागरिकता और लोकतंत्र। तो इसका संविधान का दर्शन से अभिप्राय है संविधान की बुनियादी अवधारणा। तो बुनियादी अवधारणा है अधिकार, नागरिकता, लोकतंत्र, ये सब बुनियादी अवधारणा है। तो इससे ही संविधान का अभिप्राय है। नेक्स्ट पॉइंट है संविधान में निहित आदर्श जैसे समानता का, समानता, स्वतंत्रता हमें संविधान के दर्शन करवाते हैं। यानी समानता हमारा संविधान में समानता का दर्शन करवाते हैं, स्वतंत्रता का दर्शन होता है हमारा संविधान में। आर्टिकल 14 को अगर हम देखते हैं तो भारत में कानून से ऊपर कोई भी नहीं है और इसका अर्थ है कि अगर किसी ने भी अपराध किया है तो कानून इसे सजा देगी, सजा बस देगी। आर्टिकल फोर्टीन में दिया गया है। और समानता और स्वतंत्रता का भी अधिकार दिया गया है। अगर कोई भी काम अगर करता है तो समान काम के लिए समान वेतन होना चाहिए, समान अधिकार मिलना चाहिए उसको। तो इस प्रकार से समान और स्वतंत्रता, बोलने की भी स्वतंत्रता हमें प्राप्त है। तो संविधान में समानता और स्वतंत्रता का प्रावधान किया गया है। उसके बाद हमारा संविधान इस बात पर ज़ोर देता है कि उसके दर्शन पर शांतिपूर्ण व लोकतांत्रिक तरीके से अमल किया जाए तथा उन मूल्यों को जिन पर नीतियाँ बनी हैं, इन नैतिक बुनियादी अवधारणाओं पर चलकर उद्देश्य प्राप्त करें। यानी हमारा संविधान इस बात पर ज़ोर देता है कि उसके दर्शन पर शांतिपूर्ण व लोकतांत्रिक तरीके से जो प्रस्तावना में दिया गया है, उस पर शांतिपूर्ण और लोकतांत्रिक तरीके से अमल किया जाए तथा उन मूल्यों को जिन पर नीतियाँ बनी हुई है, उसको नैतिक बुनियादी अवधारणाओं पर चलकर उद्देश्य प्राप्त करें, यह दिया गया है। आर्टिकल 29 में दिया गया है, अल्पसंख्यकों के बारे में कहा गया है कि अल्पसंख्यक समुदाय का सांस्कृतिक अधिकार है और इसके द्वारा गिरजाघर गुरुद्वारा बनाया जा सकता है। आर्टिकल 29 में दिया गया है। और यह धर्मनिरपेक्ष राज्य है तो धर्मनिरपेक्ष के बारे में भी प्रस्तावना में बताया है तो किसी भी धर्म को मानने का भी, मानने का अधिकार है, कोई भी किसी भी धर्म को माना, मान सकता है, उसके लिए कोई टैक्स नहीं देना होगा, कोई भी धर्म राष्ट्रीय नहीं है, इसी को बोलते हैं धर्मनिरपेक्ष, यानी राष्ट्र का कोई धर्म नहीं है, कोई भी धर्म राष्ट्रीय नहीं है, और इसी को कहा गया है धर्मनिरपेक्ष। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को मान सकता है और अपने धर्म को शांतिपूर्वक फैला सकता है। आर्टिकल 26 में भी इसका वर्णन किया गया है।
और आर्टिकल 27 में यह दिया गया है कि किसी भी धर्म को मानने के लिए कोई टैक्स नहीं दिया जाएगा। आर्टिकल 28 में दिया गया है कि अगर किसी धार्मिक समुदाय को सरकार के द्वारा सहायता दिया जाता है तो उसमें धर्म की शिक्षा नहीं दी जा सकती, ये आर्टिकल 28 में दिया गया है। उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं कि संविधान का मुख्य सार, संविधान की प्रस्तावना प्रस्तावना हमारे संविधान की आत्मा है। प्रस्तावना क्या है? हमारे संविधान की आत्मा है। तो भारतीय संविधान की विशेषताएँ अर्थात उपलब्धियाँ क्या है? तो भारतीय संविधान की विशेषता है लिखित एवं विस्तृत है। भारतीय संविधान एक लिखित संविधान है और विस्तृत और व्यापक संविधान है। बहुत बड़ा संविधान है, विश्व में सबसे बड़ा भारतीय संविधान है और यह लिखित है और विस्तृत है। सेकंड में है कठोर व लचीलेपन का मिश्रण है। भारतीय संविधान में कठोरता और लचीलेपन का मिश्रण है, यानी किसी किसी मामले में कठोरता है तो किसी किसी मामले में लचीलेपन है। तो कठोर एवं लचीलेपन का मिश्रण है भारतीय संविधान, हमारा संविधान। नेक्स्ट है थर्ड पॉइंट, संघात्मक सरकार। यहाँ हमारे भारत में संघात्मक सरकार है, यानी केंद्र स्तर पर, राज्य स्तर पर, और दोनों का संघ, केंद्र, फिर भी केंद्र स्तर पर जो सरकार है वो सबसे मजबूत सरकार है और इसके अंतर्गत सारे सरकार काम करते हैं, प्रांतीय सरकार और राज्य सरकार जो है तो ये संघात्मक सरकार है हमारा भारत में। मौलिक अधिकार, संविधान में मौलिक अधिकार के बारे में बताया गया है, जो मौलिक अधिकार छह अधिकार दिए गए हैं, तो यह संविधान में दिया गया है मौलिक अधिकार को। तो मौलिक अधिकार पहले सात थे, यानी संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है और अब अब मौलिक अधिकार संविधान में छह मौलिक अधिकार है। मौलिक कर्तव्य को, मौलिक कर्तव्य को दिया गया है संविधान में, तो यह संविधान की विशेषता है कि मौलिक कर्तव्य, राज्यों के यह कर्तव्य बनता है कि वे वेलफेयर करें और इस तरह से मौलिक कर्तव्य दिया गया है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्य के राज्यों के लिए जो दिया गया है नीति निर्देशक तत्व कि राज्य का कर्तव्य के बारे में इसमें बताया गया है कि राज्यों का क्या कर्तव्य है, तो यह भी संविधान की विशेषता है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। स्वतंत्र तथा निष्पक्ष न्यायपालिका, यहाँ स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका को स्वतंत्र रखा गया है और और निष्पक्ष न्याय के लिए इसको स्वतंत्र रखा गया है। इकहरी नागरिकता, भारत में इकहरी नागरिकता है। उसके बाद है संसदीय शासन प्रणाली, यहाँ शासन प्रणाली जो है संसदीय शासन प्रणाली है। सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय का प्रावधानता यहाँ दिया गया है। राष्ट्रीय एकता, धर्म एकता, यहाँ राष्ट्रीय एकता को धर्म एकता की प्राथमिकता दिया गया है। धर्म निष्पक्षता धर्म निष्पक्षता, अल्पसंख्यकों के अधिकारों का सम्मान, यानी अल्पसंख्यक समुदाय जो है उनको सम्मान दिया गया है, वे सांस्कृतिक अधिकार उनको दिया गया है और इसके द्वारा वे गिरजाघर, गुरुद्वारा बना सकते हैं। आर्टिकल 29 में यह दिया गया है। आर्टिकल 30 के तहत भी अल्पसंख्यक समुदाय अपने शैक्षणिक संस्थान खोल सकते हैं। तो अल्पसंख्यकों का अधिकार का सम्मान दिया गया है। मूलभूत ढांचा संशोधन के बाद ही भी बरकरार है, यानी जो मूलभूत ढांचा है उसको संशोधन के बाद भी बरकरार रखा गया है। और संशोधन संविधान में संशोधन की प्रक्रिया को दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है, संविधान में संशोधन की प्रक्रिया। नेक्स्ट पॉइंट है सार्वभौमिक मताधिकार, यानी सभी को मताधिकार देने का अधिकार प्राप्त है। जो 18 वर्ष का हो गए हों या 18 वर्ष के ऊपर के सभी को मत देने का अधिकार है, तो सार्वभौमिक मताधिकार है। राष्ट्रीय पहचान, सभी को राष्ट्रीय पहचान है। जवाहरलाल नेहरू के अनुसार भारतीय संविधान का निर्माण परंपरागत सामाजिक ऊंच नीच के बंधनों को तोड़ने और स्वतंत्रता, समानता तथा न्याय के लिए नए युग में प्रवेश के लिए हुआ। यह कमजोर लोगों को उनका वाजिब हक सामुदायिक रूप से हासिल करने की ताकत देता है। यानी जवाहरलाल नेहरू के अनुसार भारतीय संविधान का निर्माण परंपरागत सामाजिक ऊंच नीच के बंधनों को तोड़ने और स्वतंत्रता, समानता तथा न्याय के नए युग में प्रवेश के लिए हुआ है। और यह कमजोर लोगों को उनका वाजिब हक, जो हक मिलना चाहिए कमजोर वर्गों को लिए, गरीब वर्ग के लिए, और सामुदायिक रूप से हासिल करने की ताकत देता है। संविधान की कुछ विशेषताओं का वर्णन आइए हम वर्णन करते हैं। जैसे स्वतंत्रता हो गया, तो स्वतंत्रता में है कि संविधान अनुच्छेद 19 से 22 में स्वतंत्रता का, का अधिकार दिया गया है। इसे संबंधित प्रावधान है आर्टिकल 19 से 22 से तक इस स्वतंत्रता से संबंधित प्रावधान को रखा गया है। इसके अंतर्गत भारत के सभी नागरिकों को विचार विमर्श, अभिव्यक्ति, सभा व सम्मेलन करने की स्वतंत्रता दिया गया है। तो आर्टिकल 19 को अगर हम देखते हैं तो पहले इसमें सात अधिकार थे और अभी इसमें छह अधिकार हैं, यानी मौलिक अधिकार पहले सात थे जो आर्टिकल 19 में दिया गया है। चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जो 1978 में हुआ था, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा संपत्ति के अधिकार को यहाँ से हटा दिया गया और यहाँ से हटा करके कानूनी अधिकार बनाया गया संपत्ति के अधिकार को, और इसे आर्टिकल 301 में रखा गया है। और इसी में बोलने की स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। प्रेस के लोग इसी के अनु अनुच्छेद उन्नीस के द्वारा ही काम करते हैं और संगठन बनाने का अधिकार भी है आर्टिकल उन्नीस के तहत, सभा करने का अधिकार भी है, कोई भी काम चुनने का भी अधिकार है और कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता है, कहीं भी संपत्ति खरीदने की स्वतंत्रता है। आर्टिकल नाइनटीन में दिया गया है। अगर आर्टिकल ट्वेंटी को हम देखते हैं तो एक गलती के लिए किसी व्यक्ति को दो वर्ष सजा नहीं दिया जाएगा, आर्टिकल ट्वेंटी में दिया गया है। और आर्टिकल ट्वेंटी वन में दिया गया है कि प्राकृतिक न्याय जीने का अधिकार है सभी को। और ट्वेंटी ट्वेंटी वन ए में दिया गया है कि चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा देना अनिवार्य है सरकार को। आर्टिकल ट्वेंटी टू को हम देखते हैं, किसी भी व्यक्ति को पुलिस शक के आधार पर हिरासत में ले सकती है। अगर किसी व्यक्ति पर पुलिस को शक है तो उसको हिरासत में ले सकती है। किसी भी गिरफ्तार और किसी भी गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर नज़दीक के न्यायालय में प्रस्तुत करना जरूरी है। जितने भी कठोर कानून बनाए गए हैं इसी आर्टिकल के द्वारा बनाया गया है, आर्टिकल 22 के तहत। उसके बाद हम देखते हैं सामाजिक न्याय। तो भारत के सभी नागरिकों को सामाजिक न्याय, आर्थिक और राजनीतिक न्याय प्राप्त है, जैसे अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण का प्रावधान। तो सूचित अनुसूचित जनजाति और और अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण का प्रावधान भी दिया गया है। हमारा संविधान में सामाजिक न्याय इनको दिया गया है। अल्पसंख्यकों का अधिकारों का सम्मान भी दिया गया है। अल्पसंख्यक समुदाय को इच्छा अनुसार शैक्षणिक संस्थानों को स्थापित करने का अधिकार दिया गया है। यानी सामाजिक न्याय में भारत सभी नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय प्राप्त हुआ है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का भी इसमें आरक्षण का प्रावधान दिया गया है। तो आर्टिकल 15 में यह दिया गया है कि जाति, धर्म और लिंग के आधार पर अगर सरकार को ऐसा लगता है कि समाज को शैक्षणिक रूप से और आर्थिक रूप से कोई वर्ग पिछड़ा हुआ है तो उसे विशेष सुविधा दी जा सकती है। इसके द्वारा ही रिजर्वेशन दिया जाता है। यानी आर्टिकल 15 के तहत ही अल्पसंख्यक अनुसूचित जनजाति को सूचित अनुसूचित जाति और जनजाति को आरक्षण का प्रावधान किया गया है। आर्टिकल 15 में दिया गया है, इसके अनुसार रिजर्वेशन दिया जाता है। अल्पसंख्यकों के अधिकारों का सम्मान, तो अल्पसंख्यकों को अधिकारों का सम्मान दिया गया है आर्टिकल ट्वेंटी नाइन में और ट्वेंटी एट में और थर्टी में। तो इसके तहत जो है अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक समुदाय को इच्छा अनुसार शैक्षणिक संस्थाओं को स्थापित करने का अधिकार प्राप्त है। अब है धर्म निरपेक्षता। तो धर्म निरपेक्षता का अर्थ है सर्वधर्म समभाव, यानी सभी धर्मों को एक समान मानना। सभी धर्म एक समान है, कोई भी धर्म राष्ट्रीय नहीं होगा। तो इसी को बोल जा, बोला गया है धर्म निरपेक्षता, धर्म से दूरी बनाए रखना, यानी कोई भी राष्ट्र का धर्म नहीं है, कोई भी धर्म नहीं है राष्ट्र का। हमारा संविधान धर्म के आधार पर भेद नहीं करता। राज धर्म में और धर्म राज्य में हस्तक्षेप हस्तक्षेप नहीं करता, यानी राज धर्म में और धर्म राज्य में हस्त हस्तक्षेप नहीं करता है। परंतु धर्म के नाम पर किसी व्यक्ति के आत्मसम्मान को अगर ठेस पहुँचाने पर, अगर ठेस पहुँचता है तो ठेस पहुँचने पर राज्य हस्तक्षेप करता है। अगर किसी व्यक्ति को धर्म के, के धर्म के नाम पर किसी व्यक्ति को आत्मसम्मान का ठेस पहुँचता है तो उसमें राज्य हस्तक्षेप करता है। राज्य किसी धार्मिक शिक्षा संस्था को आर्थिक सहायता भी दे सकता है। नेक्स्ट है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। तो देश के सभी वयस्क नागरिकों को जो 18 वर्ष पूरा कर चुके हैं, को अपने प्रतिनिधियों की चयन प्रक्रिया में भाग लेने का अधिकार है, उन्हें वोट देने का अधिकार है, उन्हें अपना मत देने का अधिकार है। और यह अधिकार बिना जाति, लिंग, भेदभाव के सभी नागरिकों को प्राप्त है, चाहे वह कोई भी जाति का हो, कोई भी लिंग का हो और कोई भी धर्म का मानने वाला हो, या सभी को सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार प्राप्त है। उसके बाद हम देखते हैं संघवाद। तो संघवाद में देखते हैं कि भारतीय संविधान में शक्तियाँ का विकेंद्रीकरण किया गया है। इसमें दो सरकारें की बात की गई है, एक केंद्रीय सरकार और दूसरा प्रांतीय सरकार। तो संपूर्ण राष्ट्र के लिए दूसरी राज्य सरकार, जो प्रत्येक राज्य के लिए केंद्र सरकार जो संपूर्ण राष्ट्र के लिए होता है, और दूसरा जो राज्य सरकार होता है प्रत्येक राज्य के लिए अपनी सरकार, दो सरकारों के बाद भी अधिक शक्ति केंद्र सरकार के पास है। यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार दो सरकार होने के बावजूद भी अधिक शक्ति केंद्र सरकार के पास है, राज्यों की जिम्मेदारियाँ अधिक है। प्रक्रियागत उपलब्धियाँ क्या है? तो संविधान का विश्वास राजनीतिक विचार विमर्श है। संविधान सभा सहमति को भी सकारात्मक रूप दे से देखती है। संविधान सभा किसी भी महत्वपूर्ण मुद्दे पर फैसला बहुमत से नहीं बल्कि सबकी अनुमति से लेना चाहते थे। वे समझौतों को महत्व देते थे। शिक्षा कक्षा में बहुमत के सर्वे अनुमति को स्पष्ट करें। संविधान सभा जिन बातों पर अडिंग लगा, अडिंग रही लगा रही है वही हमारे संविधान को विशेष बनाती है। संविधान की आलोचना के बिंदु, संविधान को आलोचना भी किया गया है, तो क्या है आलोचना के बिंदु? तो संविधान लंबा, बहुत लंबा तथा विस्तृत है। आर्टिकल 395।
यानी संविधान जो है आर्टिकल नहीं, संभव बहुत लंबा और विस्तृत है, यानी तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियाँ हैं। पश्चिमी देशों के संविधानों संविधानों से इसके प्रावधान लिए गए हैं, यानी दक्षिण अफ्रीका से इसका संविधान में संशोधन का प्रावधान लिया गया है। आर्टिकल 360 के के तहत संविधान में संशोधन किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, थर्ड है, संविधान के निर्माण में सभी समूहों के प्रतिनिधि उपस्थित नहीं थे। संविधान कसा हुआ दस्तावेज न होकर अस्त व्यस्त है या इसकी आलोचना में दिया गया है। संविधान में सबकी नुमाइंदगी नहीं हो सकी है, तो संविधान में सबकी नुमाइंदगी होना भी संभव नहीं था, इसलिए इसमें सबकी नुमाइंदगी नहीं हो सकी है। भारतीय परिस्थितियों के अनुकूल नहीं है, तो जिस समय उस समय की परिस्थिति के अनुसार संविधान बना था, जो जिस समय द्वितीय विश्व युद्ध हो रहा था तो उस समय जो परिस्थिति है उसके अनुसार संविधान बना था। तो अभी अगर आलोचना किया जा रहा है तो भारतीय परिस्थितियों के अनुकूल नहीं है, तो अगर अनुकूल नहीं है तो इसको अनुकूल बनाने के लिए संविधान में संशोधन का प्रावधान भी दिया गया है, उसके तहत हम अनुकूल बना सकते हैं। सेवेंथ में है संविधान की आलोचना में कि संविधान में विश्व में के अन्य संविधानों से उधार लिए गए प्रावधान है, तो विश्व के संविधान से हमारा संविधान को, को लिया गया है, तो यह भी आलोचना किया गया है इसका भी। यदि हम इन आलोचनाओं पर विचार करें तो इनमें बहुत अधिक सत्यता नहीं पाते हैं। इस बात की बहुत संभावना हर संविधान में रह सकती है कि कुछ वक्तव्य व ब्यौरे संविधान से बाहर रह जाए। भारतीय संविधान सभा में अधिकतर अगड़ी जाति से संबंधित सदस्य थे, किंतु फिर भी भीमराव अंबेडकर की जन्मतिथि को त्योहार समान बनाने वाले तबके भी समाज में थे। और इससे स्पष्ट होता है कि संविधान में उनकी अनेक आकांक्षाओं की अभिव्यक्ति हुई है। संविधान निर्माताओं के मन में परंपरागत भारतीय व पश्चिमी मूल्यों के स्वरूप मेल का भाव था और यह संविधान सचेत चयन का परिणाम है, न कि नकल का। किसी का हमारा जो संविधान है चयन किया गया है, सचेत चयन किया गया है, किसी का नकल नहीं किया गया है या नकल का परिणाम नहीं है। सीमाएं क्या है? तो भारत का संविधान हर तरह से पूर्ण व त्रुटिहीन दस्तावेज है। हमारा संविधान में कोई त्रुटि नहीं है, पूरी तरह से पूर्ण है, ऐसा भी नहीं है। भारतीय संविधान की कुछ निम्न सीमाएं हैं, तो उस सीमा को देखते हैं। पहला है, भारतीय संविधान में राष्ट्रीय एकता की धारणा बहुत केंद्रीकृत है। और दूसरा है, इसमें लिंगगत न्याय के कुछ महत्वपूर्ण मसलों, खासकर परिवारों से जुड़े मुद्दों पर जुड़े मुद्दों पर ठीक से ध्यान नहीं दिया गया है। तीसरा है, एक गरीब व विकासशील देश में कुछ बुनियादी सामाजिक आर्थिक अधिकारों को मौलिक अधिकारों के बजाय राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में डाला गया है, जो न्यायपरक नहीं है। संविधान की यह सीमाएँ उसके दर्शन पर प्रभावी नहीं होती। आम नागरिक से रोज़ाना तक, आम सॉरी आम नागरिक से राजनेता तक संविधान के अंतर्निहित आदर्शों व दर्शन में विश्वास रखता है। उसके बाद संविधान के महत्व बिंदु को हम देखते हैं। तो फ़र्स्ट है, संविधान का आदर्श संक्षिप्त रूप में प्रस्तावना में वर्णित है। संविधान लोकतांत्रिक बदलाव का सशक्त साधन है। भारतीय संविधान में समानता, स्वतंत्रता, सामाजिक न्याय, मौलिक अधिकार के साथ नीति निर्देशक सिद्धांत व मौलिक कर्तव्यों का भी उल्लेख मिलता है। तो इस प्रकार से हम लोग संविधान के का राजनीतिक दर्शन को देखें और संविधान के राजनीतिक दर्शन को समझें। तो थैंक यू, वीडियो सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड।